नमस्कार दोस्तों, आज हम दो penny stock की बात करने वाले हैं और जिन दो penny stock की बात करने वाले हैं दोस्तों, वो दोनों स्टॉक आगे आने वाले दिनों में मल्टी बैगर साबित हो सकते हैं। और कैसे साबित होंगे, क्यों साबित होंगे, पूरी की पूरी वीडियो देखिएगा, आपको पूरा का पूरा समझ में आ जाएगा कि हाँ ये स्टॉक में अभी दमखम है। जी हाँ दोस्तों, पाँच सौ रुपये का स्टॉक आज के डेट में पेनी शेयर बन चुका है और जिस तरह से इसमें वॉल्यूम बना है, मुझे ऐसा लगता है कि ये जीरो से हीरो वाला स्टॉक है। तो दोस्तों बिना स्किप किए हुए इस वीडियो को देखिएगा। दोस्तों आज हम दो स्टॉक की बात करने वाले हैं और दोनों के दोनों एजुकेशन से रिलेटेड हैं। अगर हम एजुकेशन वाले शेयर की बात करें तो बायजूस आजकल सबसे पहले एक नंबर पर जाकर के बैठा हुआ, लेकिन वो शेयर मार्केट में लिस्ट नहीं है। अगर कोई शेयर अगर कोई शेयर एजुकेशन से रिलेटेड शेयर मार्केट में है तो वो पहले नंबर पे है बेरांदा लर्निंग। जी हाँ दोस्तों, और जो एक सौ पच्चीस रुपये से तीन सौ रुपये हाई बनाया और आज के डेट में उसका मार्केट कैप सबसे ज़्यादा है। वहीं दूसरे नंबर स्टॉक की अगर हम बात करें तो वो है शांति एजुकेशन। जी हाँ दोस्तों, शांति एजुकेशन की अगर हम बात करें तो जो स्टॉक छः महीना पहले नब्बे रुपये का हुआ करता था दोस्तों, आज के डेट में वो नौ सौ पचास रुपये हाई बना करके आया। मतलब कि छः महीना पहले जिन लोगों ने एक लाख रुपए उस स्टॉक में लगाए होते हैं तो आज के डेट में उनको कम से कम दस लाख रुपए तक का प्रॉफिट चलता। उसी तरह से आज हम जिन दो स्टॉक की बात करने वाले हैं, ये दोनों स्टॉक का प्राइस तो अभी बहुत ही कम है और आगे आने वाले दिनों में ये भी हमें मल्टीबैगर साबित हो सकते हैं, मल्टीफोल्ड रिटर्न हमें हमारे पोर्टफोलियो में दे सकते हैं। तो दोस्तों अब हम बिना देर किए हुए चार्ट के ऊपर आते हैं और चार्ट पर समझने की कोशिश करते हैं। तो फ्रेंड्स, जो आपके सामने यहाँ पर चार्ट पे दिख रहा होगा ये स्टॉक, इसका नाम है ट्री हाउस एजुकेशन। जी हाँ दोस्तों, ट्री हाउस एजुकेशन की अगर हम बात करें तो आप देखेंगे नौ रुपये पंचानवे पैसे पर जिस तरह से यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ और फिलहाल इसका प्राइस ग्यारह रुपये पच्चीस पैसा चल रहा है। अगर हम स्टॉक में एंट्री करें तो दोस्तों दो चीज़ें हमें देखनी बहुत ज़रूरी होती है। वो होता है सबसे पहला फंडामेंटल, और अगर कोई स्टॉक में हम शॉर्ट टर्म के लिए घुसते हैं, मतलब कि अगर हम फंडामेंटल नहीं देखना चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि चार्ट पर हम एनालिसिस करके और उस स्टॉक में घुसे और बहुत ही जल्दी उसमें एक अच्छा खासा प्रॉफिट लेकर के घुसें, तो वहाँ पर आपको टेक्निकली देखना पड़ता है। टेक्निकली पर आपको एक ब्रेकआउट देखना पड़ता है और दूसरा देखना पड़ता है वॉल्यूम। तो दोस्तों आपके सामने ये जो यहाँ पर वॉल्यूम दिख रहा है, आप देखेंगे कि आज तक के, मतलब कि अगर तीन चार महीने के वॉल्यूम कैंडल को आप देखेंगे तो आपको ऐसा लगा कि इस जो ये दो वॉल्यूम बना है, यहाँ पर कोई बड़ा इंस्टीट्यूशनल प्लेयर या हो सकता है कोई बहुत बड़ा इन्वेस्टर घुसा हुआ हो।
उसी की वजह से यहाँ पर इस तरह के प्राइस गए हुए हैं। दोस्तों अगर मैं इस चार्ट को एक महीने के टाइम फ्रेम पर लेकर के आऊँ और एक महीने के टाइम फ्रेम पर आप देखेंगे कि इसका प्राइस एक समय, चलिए यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए एक बार, एक बार इसका प्राइस 500, ध्यान से देखते हैं एक बार, 560 550 हुआ करता था। आज के डेट में मात्र इसका प्राइस कितना चल रहा है, ग्यारह रुपया पच्चीस पैसा चल रहा है। जी हाँ दोस्तों, अगर ये कम से कम सौ रुपये भी चाहता है तो भी हम ये सोच सकते हैं कि अगर हम यहाँ पर कुछ पैसे लगाते हैं तो हमें एक बहुत बढ़िया प्रॉफिट दे सकता है। लेकिन जिस तरह से वॉल्यूम में उछाल हो रहा है दोस्तों, इसमें कई दिनों से, एक बार आप भी इसका वॉल्यूम एनालिसिस जरूर कीजिएगा, लेकिन मेरे हिसाब से इसमें वॉल्यूम जिस तरह से पिछले कई दिनों से आप देख सकते हैं, एक दो तीन चार दिनों से जिस तरह से वॉल्यूम बना है, और वही रीज़न है कि यहाँ पर प्राइस में मोमेंटम हुआ है। तो इस स्टॉक के ऊपर रखिएगा नज़र फ्रेंड्स। और अगर हम इसके स्टॉप लॉस की बात करें तो मात्र स्टॉप लॉस अभी ग्यारह रुपया पच्चीस पैसा चल रहा है। अगर हम स्टॉप लॉस की बात करें तो नौ रुपया से दस रुपया हमारे पास स्टॉप लॉस होगा। अब अगर हम अपने दूसरे नंबर स्टॉक की बात करें तो दूसरा नंबर स्टॉक हमारा रहेगा, आप सबको पता होगा, वर्चुअल ग्लोबल। जी हाँ दोस्तों, वर्चुअल ग्लोबल की अगर हम बात करें तो ये स्टॉक भी 60 पैसे का हुआ करता था। 60 पैसे से इस स्टॉक ने तीन रुपया उनचास पैसा हाई बनाया और आज के डेट में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये भी आ चुका है अपने कहाँ पर, डिमांड जोन के पास आ चुका है। अब इस डिमांड जोन के पास अगर हम पहले से बाई किए हुए हैं और अगर हम यहाँ पर एवरेजिंग करते हैं या अगर हम किसी स्टॉक में फ्रेश बाई करना चाहते हैं और penny stock ढूंढ रहे हैं तो यहाँ पर वर्चुअल ग्लोबल मुझे ऐसा लगता है कि एक रुपये चालीस पैसा या एक रुपया यहाँ पर एक बहुत बढ़िया प्राइस होगा बाई करने के लिए। और अगर स्टॉक के हाई की बात करें दोस्तों तो ये स्टॉक एक समय ऐसा था, आप देख सकते हैं यहाँ पर हाई उन्नीस रुपये बीस रुपये बनाया है, लेकिन हमें मात्र इसमें अगर छः रुपये से सात रुपये भी हाई मिल जाता है दोस्तों तो आगे आने वाले दिनों में एक बहुत बढ़िया प्रॉफिट मिल सकता है। फ्रेंड्स, इसी तरह के स्टॉक को पाने के लिए एक बार सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अगर आपको मेरे लाइव लेवल्स के कॉल चाहिए टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर कीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल करके रखा हूं दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और चलते चलते आपसे माफ़ी चाहूँगा कि हम, हम लोग पूरी फैमिली के साथ गाँव गए थे शादी में, जिसकी वजह से हम वीडियो नहीं बना पा रहे थे दोस्तों। और जैसे ही हम फ्री हुए अपने जहाँ पर हम रहते वहाँ पर जैसे ही आए तो आपके सामने ये दो स्टॉक लेकर के आया हूँ।